हेलो दोस्तों, HAPPIEST MINDS के क्वार्टर थ्री के रिजल्ट्स आने वाले हैं। हम यहाँ पर प्रीव्यू करेंगे। सबसे इंपॉर्टेंट डेट है जनवरी 28, शुक्रवार का दिन है जिस दिन HAPPIEST MINDS के Q3 यानी क्वार्टर थ्री के रिजल्ट्स आने वाले हैं। कुछ इंपॉर्टेंट डेटा जो आपको जरूर जानने चाहिए अगर आप HAPPIEST MINDS में इन्वेस्टर हैं तो। देखिए, जब ये मैं वीडियो बना रहा हूं तो स्टॉक प्राइस 1136 के आसपास है। अब यहां पर कुछ इंपॉर्टेंट चीजें हैं कि एक strong return on capital, return on equity है, थोड़ा सा डेट है कंपनी में, और प्रॉफिट्स अगर आप देखें तो 160 करोड़ के आसपास आ गए पूरे 12 महीने का अगर आप प्रॉफिट्स देखेंगे तो। ओवरऑल fundamentals देखेंगे तो अच्छे fundamentals हैं। मार्केट कैप अगर आप देखेंगे 16,000 करोड़, मतलब एक स्मॉल कैप कंपनी है। बट कहां पर थोड़ा सा कंसर्न आता है, देखिए कंपनी अच्छी हो और कंपनी सस्ती हो, दोनों में थोड़ा सा फर्क जरूर होता है। तो ये एक चीज है जो पीई रेशियो, अगर प्राइस अर्निंग रेशियो अभी आप देखेंगे तो 100 के आसपास है, जो मुझे लगता है मिड कैप या स्मॉल कैप IT company के लिए ज्यादा है। इनफैक्ट हिस्टोरिकल लेवल में भी मिड कैप IT stocks बहुत ज्यादा हाई वैल्यूएशन में ट्रेड कर रहे हैं और हमने देखा भी है वो किस हिसाब से करेक्ट हो रहे हैं। और इंक्लूडिंग HAPPIEST MINDS आप देखेंगे 1580 का इसका 52 वीक हाई था, अभी 1100 है, और इनफैक्ट 1100 में भी कहीं ना कहीं ये थोड़ा सा महंगा जरूर है। तो इसीलिए वैल्यूएशंस के हिसाब से अगर आप प्राइस टू बुक भी देखेंगे तो 28.4 है। अब यहां पर दो चीजें हैं, या तो रिजल्ट्स बहुत ही अच्छे आए ताकि वैल्यूएशन थोड़ा कम हो, या फिर इन्वेस्टर्स थोड़ा वेट करें कि चीजें थोड़ा टाइम करेक्शन हो। अब यहां पर कौन से इंपॉर्टेंट नंबर आपको ध्यान में रखने हैं, जैसे कि क्वार्टर टू में रेवेन्यू था 358 करोड़ का, तो ये आपको ध्यान में रखना है क्वार्टर थ्री में बढ़ रहा है या कम हो रहा है। सबसे अच्छी बात क्वार्टर ऑन क्वार्टर, मतलब क्वार्टर वन से क्वार्टर टू 8% ये बढ़े थे, जो कि बहुत अच्छी बात है। और अगर आप रेवेन्यू के बाद अगर आप दूसरी चीज जरूर आप देखें, एबिटा परसेंटेज कितना हो रहा है, जैसे 25% 26% का मार्जिन है, जो कि एक बहुत ही स्ट्रांग मार्जिन है। हाँ, क्वार्टर वन से क्वार्टर टू कम हुआ है, तो इस बार बिल्कुल इंटरेस्ट इन्वेस्टर्स को रहेगा कि ये बढ़ रहा है या कम हो रहा है। अगली चीज प्रॉफिट्स, प्रॉफिट्स हुआ है अगर आप देखेंगे यहां पर 44 करोड़ का हुआ है, तो ये क्वार्टर टू की बात कर रहे हैं। तो कैसा प्रॉफिट्स इस बार हो रहे हैं, जैसे क्वार्टर वन में 35.7 करोड़ था, अभी 44.4 करोड़ है, तो प्रॉफिट्स कैसे हुए? देखिए हम लोगों ने अभी बहुत सारे लार्ज कैप कंपनीज के रिजल्ट्स देखे, जैसे एचसीएल के देखे, इन्फोसिस के, टीसीएस के, तो वहां पर हमने देखा है कि प्रॉफिट्स तो उनके इंक्रीज हुए ही हैं, तो वो एक चीज बहुत ही इंपॉर्टेंट रहेगी। बाकी 80 करोड़ का 6 महीने का प्रॉफिट्स है, तो मुझे उम्मीद है आपको वैल्यू मिल रही होगी इंपॉर्टेंट नंबर्स के साथ। अगला इंपॉर्टेंट नंबर जो मैं जरूर देखूंगा वो है एट्रिशन। IT sector में बहुत सारे जो इंप्लॉइज हैं वो जॉब छोड़ रहे हैं। रीजन है उनको अपॉर्चुनिटीज ज़्यादा है, क्योंकि मार्केट में आईटी प्रोफेशनल्स की डिमांड भी बहुत ज़्यादा है। तो देखिए आप खुद देख सकते हैं, अगर आप एट्रिशन की अगर आप बात करें तो quarter one F Y twenty one में सिक्सटीन परसेंट था, फिर ये बिल्कुल कम हो गया quarter four F Y twenty one में बारह परसेंट, लेकिन अभी क्वार्टर टू में आप देखेंगे अट्ठारह परसेंट, मतलब आ, लोग जॉब छोड़ रहे हैं। और मुझे सरप्राइज नहीं होगा कि ये नंबर और ज़्यादा आएगा। अगर कम आता है तो फिर बहुत ही अच्छी पॉजिटिव चीज होगी, लेकिन जॉब्स छोड़ा जा रहा है, एट्रिशन हो रहा है, और ये आईटी सेक्टर में ही, पूरे सेक्टर की मैं बात बता रहा हूँ, वहां पर प्रॉब्लम्स है। आज हम आईटी सेक्टर्स के स्टॉक्स देख रहे हैं, थोड़े बहुत नीचे जा रहे हैं, एक रीजन वो भी है, कहीं मार्जिन प्रेशर है और दूसरी जगह में कहीं ना कहीं एट्रिशन भी एक रीजन है। बाकी अगर आप देखेंगे अभी तो जहां तक एम्प्लॉयज की बात है तो टोटल अगर आप employees three three thousand seven hundred nine मतलब तीन हज़ार आठ सौ के आसपास एम्प्लॉयज आपको देखने को अभी मिलेंगे। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट नंबर्स हैं जो ध्यान देंगे। मुझे उम्मीद आपको वैल्यू मिल रही हो। चैनल को दोस्तों जरूर सब्सक्राइब कर दीजिएगा अगर आपको अच्छा लग रहा है तो। ज्योग्राफी, कहाँ से बिजनेस आता है, अमेरिकास जो है वहां से 66% बिजनेस, यूरोप से 11% और इंडिया से 13%। मुझे नहीं लगता है बहुत ज़्यादा चेंज होगा। बाकी जो फ्यूचर की थीम्स हैं जिस पर HAPPIEST MINDS काम कर रहा है और शायद उसके लिए भी उनको बहुत वैल्यूएशन मिल रहा है, जैसे डिजिटल इंफ्रा, क्लाउड, वहां पर बहुत काम है। S A S software as a service, मैं अगर सही इसको इंटरप्रेट कर पा रहा हूं तो, तो वहां पर है। सिक्योरिटी, तो इन सब बिजनेस में उनका सबसे बड़ा रेवेन्यू आता है। वर्टिकल्स में देखें तो लगभग सब वर्टिकल में, जैसे एडुटेक है, हाईटेक है, सब जगह से उनको रेवेन्यूज आ रहे हैं। के कुछ इंपॉर्टेंट नंबर्स थे जब हम बात कर रहे हैं यहाँ पर HAPPIEST MINDS के। छोटे से वीडियो में मुझे उम्मीद है मैंने कॉन्साइज करने की कोशिश की है इंपॉर्टेंट पॉइंट्स जो रिजल्ट से पहले बिल्कुल ध्यान में रखने चाहिए। रिजल्ट्स आएंगे उनके बारे में मैं बाद में भी डिटेल में एनालिसिस करता रहूंगा। मुझे बस थोड़ा सा वैल्यूएशन को लेकर थोड़ा सा कंसर्न है और हमने देखा भी है 1580 से स्टॉक 1100 के आसपास आ गया हुआ है, तो कहीं ना कहीं वो करेक्शन भी हो रहा है, लेकिन फिर भी थोड़ा सा महंगा जरूर है अगर आप टोटल आईटी बकेट के साथ ही अगर आप कंपेयर करें मिड कैप आईटी बकेट के साथ। उम्मीद आपको वैल्यू मिली होगी। आपके टाइम के लिए।